टीवी उद्योग की एक प्रमुख हस्त Kapil Sharma ने हाल ही में अपनी पत्नी Ginni Chatrath के पिता के साथ अपनी शुरुआती मुलाकात के बारे में एक दिलचस्प कहानी साझा की। अपनी चचेरी बहन Angelee Sidar के साथ एक podcast साक्षात्कार में Kapil ने खुलासा किया कि जब वह पहली बार Ginni के पिता से माइल्ड टू अनेज अनेकी आय के बारे में सवाल किया गया था। उस समय Kapil एक संघर्षरत कॉलेज छात्र थी और कलाकारों को अधिक महत्व नहीं दिया जाता था। Ginni के पिता अपनी बेटी के भविष्य को लेकर चिंतित थे और उन्होंने पूछा कि क्या Kapil पर्याप्त कमाई कराते हैं। विशेष रूप से सवाल किया कि क्या वह एक दिन में फाइव टू टेन हजार रुपए कमाते हैं। Kapil, जो पहले से ही टेलीविजन से अच्छी कमाई कर रहे थे, ने आत्मविश्वास से कहा कि उन्होंने अधिक कमाई की, जिससे Ginni के पिता आश्चर्यचकित रह गए। यह घटना Kapil को Ginni के परिवार को अनेक रिश्ते को स्वीकार कराने के लिए मनाने में आने वाली चुनौतियों पर प्रकाश डालती है। शुरुआती संदेह के बावजूद Kapil और Ginni ने अंततः 2018 में शादी कर ली और तब से अनेक दो बच्चे Anayra और Trishaan हैं। इसके अतिरिक्त Kapil Sharma ने अवसर तलाश रहे हैं, जिसमें netflix पर एक संभावित कॉमेडी एसएचओ भी शामिल है जिसमें विभिन्न हस्तियां शामिल होंगी। एक संघर्षरत कलाकार से एक सफल टीवी हस्त तक का उनका सफर अनेक कड़ी मेहनत और डीआरडीएच संकल्प का प्रमाण है।